आप सभी लोगों का राइस स्मार्ट हिंदी के यूट्यूब प्लाटफॉर्म पर बहुत बहुत स्वागत है जहां हम करने जा रहे हैं SAC MTS 2024 के foundation batch में chemistry और biology के questions की धुवाधार practice और उसके concept की तयारी तो जल्दी से जल्दी इस वीडियो को अपने दोस्तों के साथ share कीजिए क्योंकि खुशियां और ज्यान तो बाटने से बढ़ती है उमीद है आप सभी लोगों की तयारियां बहुत ही जोरो सोरो से चल रही होगी और काफी अच्छी होगी बस उन्हीं तयारियों को थोड़ा सा और सूपर फास्ट बनाने के लिए उन्हें और चमकाने के लिए हम कुछ नए सवालों के साथ और उनके concepts के साथ आपके सामने हुए हैं आचिए तो जल्दी से जल्दी से वीडियो को अपने दोस्तों के साथ share कीजिए ताकि वो भी इस चीज का फाइदा ले सके तो स्टार्ट करते हैं अपना ये foundation batch जो targeted है SAC MTS 2024 के exam को ध्यान में रखते हुए जहां हम practice करने वाले हैं biology और chemistry के question और ये रहा आपके सामने पहला सवाल which of the following statement is incorrect इसमें से कौन सा ऐसा statement है कथन है जो गलत है all living things require air to breathe सभी जीवित जीवों को सांस लेने के लिए oxygen के आवश्रक्ता होती है sorry not oxygen air वायू लिखा है उसके आवश्रक्ता होती है we can feel air but we cannot see it हवा को हम महसूस तो कर सकते हैं लेकिन देख नहीं सकते moving air makes it possible to fly a kite हवा जब बैह रही होती है तो इससे हम पतंग उड़ा सकते हैं इसकी संभावना बनती है air is present everywhere but not in soil हवा हर जगह उपस्तित होती है लेकिन मिट्टी के अंदर नहीं होती क्या ये कथन अपने आप में सही है बिलकुल भी नहीं हवा जो है वो हर जगह है मिट्टी के अंदर भी है ठीक है तो हवा जो है वो not in soil जो लिखा है ये कथन गलप है तो ये incorrect statement हमारा कौन सा हो गया d very good next question जो अब हमारे सामने है वो है which of the following joints is immovable कौन सा ऐसा joint है जोड है हमारे हड्डियों का जो move नहीं कर सकता जिसमें गती नहीं है क्या shoulder, arm तो हम shoulder को, arm को move कर सकते है knee और ankle तो knee और ankle हम सब को move कर सकते है upper jaw and skull देखो हम मैं जब बोल रहा हूँ या जब हम खाना खाते हैं तो हमारा नीचे वाला जबड़ा जिसे mandible भी कहा जाता है और उपर वाला जबड़ा इसे maxilla कहा जाता है तो mandible यानि lower jaw नीचला जबड़ा हिलता है बट उपर वाला जबड़ा नहीं हिलता हमारी खोपडियों के हड़ी के जो joints होते हैं वो नहीं हिलते तो immovable कौन है तो upper jaw and skull तो यह दोनों ही immovable है नीचे वाले यानि कि गती सील जिस नहीं है अचल जोड है lower jaw इसमें गती सीलता है यह चल सकता है लेकिन अपर jaw यह jaw जो है इसमें यह अचल जोड है इसमें कोई गती नहीं होती उस जोड को हम हिला नहीं सकते ठीक है चलें next question which of the following change cannot be reversed कौन सा ऐसा change है परिवर्तन है जिसको हम वापस नहीं ला सकते एक तो परिवर्तन यही है जो समय का चक्र है एक बार समय हमारा आगे बढ़ गया तो वो पीछे नहीं आ सकता तो आप लोगों के पास जो यह समय है बहुत ही महत्यपूर्ण समय है इस समय को बहुत अच्छे से यूटिलाइज कीजिए क्योंकि यह समय भी एक वार आपके हाथ से निकल गया तो इसे हम वापस नहीं ला सकते जिंदगी का यह दौर एक वार गुजर गया तो गुजर गया इसे वापस नहीं ला सकते इसलिए बहतर तरीके से जिंदगी के दौड में सामिल होई है अपने सभी options को अच्छे से यूज कीजिए ताकि समय रहते आप अपनी life को अच्छे से settle कर सके नहीं तो पूरी जिंदगी डावा डोल रहेगे इस्थिति तो अभी स समय है मेहनत से अपने target को achieve कीजिए distraction से बचिए बहुत सारे destruction है बहुत सारे आप लोगों को पता है कौन सा इसमें से लेकिन हम देखें रिवर्स नहीं कर सकते harding of cement cement एक वार hard हो जाए तो उसको वापस cement पुराना हालत मिला सकते हैं freezing of ice cream ice cream जम गया क्या उसको हम पुराना अपने वापस पुरानी स्थिति मिला सकते हैं एक door जिसे खोल दिया गया है क्या उसको वापस हम बंद कर सकते हैं melting of chocolate जो melt हो गया क्या उसको वापस हम जमा सकते हैं यह तीन चीज़ें वापस हो सकती हैं लेकिन जो हमारा cement hard हो गया एक बार तो उसको वापस अपने पुराने फॉर्म में नहीं लाया जा सकता तो जिसको हम पुराने फॉर्म में आपस ला सकते हैं यह कहलाता है physical change जिसको नहीं ला सकते है यह कहलाता है chemical यानि यह तीन आपके physical changes भॉतिक परिवर्तन है और यह आपका chemical change यानि रचाइनिक परिवर्तन है जैसे दूच का दही बना यह एक irreversible है लहे का जंग में वापस ला सकते हैं which of the following is not a natural fiber इन में से कौन सा ऐसा तंतु है रेशा है जो प्राकृतिक नहीं है और प्राकृतिक एक कॉटन कपास बिलकुल प्राकृति में बनता है जूट प्राकृति में बनता है फ्लैक्स प्राकृति में बनता इसी के पौधे से यह निकाला जाता है। नाइलोन यह हमारा मैनमेड है यानि कि इंसानों के द्वारा बनाये गया थ्रेड है। तो नाइलोन जो है यह प्राकिर्तिक नहीं है कृत्रिम है। इसे कौन सा ऐसा कारे है जो तने का प्राथमिक कारे नहीं है। तो तने का प्राथमिक कारे क्या है पौधे को एक उचाई परदान करना और मजबूती से पौधे को गड़ के मदद से जमीन से जोड़े रखना। लेकिन में काम पौधे का है क्या कि एक उचाई परदान करना लेकिन कभी-कभी क्या है और उसके साथ उसके अंदर वाटर का कंड़क्शन अंड़क्शन तो होता ही रहता है जालम रहते हैं लेकिन फोटो सिंथेसिस से कैसी प्राखिरिया है जो तने का नहीं है लेकिन इस Synthesis यानि प्रकास Sonsolation के प्रकेरिया होती है, क्योंकि क्लोरोफिल पत्तियों में होती है, लेकिन अब यहां पर पत्तिया तो बदल गई काटों में, तो photosynthesis कैसे हो, तो photosynthesis के लिए तने के अंदर chlorophyll आ जाता है, तो इस तरह से cactus या नाखफणी की जितनी भी परजातियां हैं, वो अपने तने के माध्यम से परकाश संसलेशन करती हैं, फोटो सिंथेसिस करती हैं, जो की तने का प्राथमिक कार्य नहीं, ठीक है, which amongst the following methods would be most appropriate to separate grains from bundles of starts, अना अनाज की ऐसी गठरी बनाई जाती है, अब उस अनाज की गठरी से अनाज के दानों को अलग करने के लिए इन में से कौन सा सबसे बहतरीन तरीका है, hand-picking, हाथ से चुन-चुन कर अलग करना, winnowing, यानि हवा की मदद से उसको अलग करना, sieving, छानना, thresing, यानि पीठना, तो यह हमारा कौन सा है, तो इसमें क्या करते हैं, गठर को लेकर एक hard surface पर ऐसे ठोकते हैं, पीठते हैं, इसी को कहते हैं, thresing, thresing की मदद से हम आसान water, half filled with water, एक tumbler, यानि एक बर्तन कहलो है, जिसमें आधा पानी भारा हुआ है, अब इन में से एक पेर जो है, यहां से वोड हम डालते हैं, तो कहता है, कौन ऐसा है, जो उसमें तैरता हुआ होगा, iron nail, thermocall, तो thermocall तो तैरेगा, बट iron nail, यानि लोहे की kill, यह नहीं तैरेग रबर बैंड, कौाइन, कौाइन पानी में डालो, डूब जाएगा, तो इस तरह से हमारा क्या है, फेदर और प्लास्टिक की गेंद, यह दोनों ऐसी है, जो पानी में पैर सकते हैं, जिन जिन लोगों ने भी सही आंसर किया, उन सभी को मेरी तरफ से लाइक है, और जो अग अपनी गलतियों को यहाँ पर देखें, समझें और उसे सुधार लें, ताकि जब फाइनल्स खेलने के लिए आप उतरेंगे अपने एग्जामनेशन हॉल में, वहाँ पर गलती की गुंजाईस नहीं होनी चाहिए, अगर वहाँ आपने गलती की, तो उस गलती की बड़ी प खून उतना ही कम निकलेगा, यानि आप जितनी अच्छी प्रैक्टिस करेंगे तो व्यसी बात है, दूसरा कोई आपको नुकसान नहीं पहुंचा पाएगा, तो अभी आप जितना ज्यादा प्रैक्टिस करेंगे, उतना ज्यादा आपके सेलेक्शन के चांसेज बढ़ते रहेंगे क्योंकि गलतियां कम होंगे, ठीक है? तिस का विकार है, यह किस में पाएजाता है? तो यह है स्मॉल चिल्ड्रेन, छोटे बच्चो में, वेरी गुड़, नेक्स्ट, आईसी बियन इस्टेंड्स फॉर, आईसी बियन किस चीज का फुल फॉर्म है? जल्दी से बताएगे, आपके सामने है, आईसी बियन किस इसी जड़ एन होता है, International Code for Geological Nomenclature, जिसका मुख्य काम है, पौधों का, जन्तुओं का एक विज्ञानिक नाम देना, ठीक है? चलिए, गैसी इस कॉमनली यूजड इन एनस्थेसिया, इन में से कौन सा ऐसा गैस है, जिसे एनस्थेसिया, यानि की, हमारे अंग को सुन करने के लिए या कहलों बेहोस करने के लिए दिया जाता है, मीथेन, नाइट्रोस ऑक्साइड, नाइट्रोजन या हाइट्रोजन पैरोक्साइड, जब हमारे दातों का इलाज किया जाता है, तो दातों के मसूडों में इस गैस को इंजेक्ट कर दिया जाता है, जिसे हमारा दात वहाँ पर सुन हो जाता है फिर अगर उसको खाड़ा जाए तो हमें दर्द मैसूस नहीं होता और वो है नाइटरस ऑकसाइड इसे ही हम लाफिंग गैस के नाम से जानते हैं है ना नाइटरस ऑकसाइड यानि की असाने वाला गैस इस गैस को अगर आपने थोड़ा सा amount में सुंगा तो क्या होगा हस्ते हस्ते पागल हो जाईएगा पेट पकड़ के हस्ते रहिएगा जमीन पे लोट-लोट के हसी इतना ज्यादा हसी आएगी बिना बात के हसी आएगी डुख वाले गम वाले महौल में भी आपको हसी आईगी विच गैसे यूजड इन फिलिंग इलेक्टरिक बल्ब बताईए इलेक्टरिक बल्ब के अंदर कौन सा इनर्ट गैस भरा जाता है क्या यह नियॉन है रेड़ान है आरगन है क्रिप्टन है कई बच्चों के दिमाग में आ रहा हुआ है हीलियम लेकिन यहां ऑप्शन में हीलि किया जाता है नेक्स अर्थ वॉर्म ब्रीद थू देर अर्थ वॉर्म जो कि एक सदस्य है किसका एनलीडा तो जब हम जन्तु जगत का वर्गी करण देखते हैं इनमें विसेश कोई नहीं होता सांस लेने के लिए यह अपने त्वचा की मदद से सांस लेते हैं तो आर्थ वर्म कैसे सांस लेता है अपने त्वचा की मदद से कैच वाटर वेयर इट फॉल्स इस दअ बेसिक अईडिया विहाइं है package वाइट अभीभी रहीनि सीजन तो कहता है कि कैच वाटर वेयर इट कार या जहां पाने गिडे वही उसे पकड़ लो जहां पानी गिड़े वही पर उसे पकड़ लो यानि rain water को waste मत करो rain water को harvest करो ठीक है तो यह किसका मदद पीछे का concept क्या है recycling of water water को recycle करना making dams to store water दुनिया का सबसे बड़ा harvesting condensation of water vapor तो अभी मैंने जब आपको समझा है तभी कहा कि catch water where it falls का concept जो यह है कि do not waste water rather harvest water rain water harvesting इसका हमारा सही answer है तो बात हो रही थी dam दुनिया के सबसे बड़े dam ये आपका है three versus dam जो कहां पर है भाई तो यह है चाइना में जब 2012 में जब 2012 में आ रहा था उस समय बाद की दुनिया खत्म होने को है मूँ भी बना दी गई 2012 लेकिन 2012 में इसने दुनिया की ये सबसे बड़ी dam बना कर चीन ने तयार कर दी लेकिन इसके लिए परियावरण को environment को बहुत नुकसान पहुंचाया गया क्योंकि इसके लिए काफी सारे जंगल काटे गये जिससे बहुत सारे जन्तू बहुत सारे पक्षी बेघर हो गये उनका आवास छिन गया उनकी बहुत सारे उनमें जन responsible for oxygen transport in humans इंसानों में oxygen transport के लिए इन में से कौन उत्तरदाई है lymph, hemoglobin, mucus या melanin, melanin हमारे तवचा के skin के लिए उत्तरदाई होता है तो hemoglobin है जो क्या करता है oxygen transport करता है one hemoglobin जो है वो four oxygen molecule कैरी कर सकता है तो एक hemoglobin चार oxygen molecule को एक जगा से दूसरी जगा ले जा सकता है is the greatest conductor of heat इन में से कौन ऐसा है जो उस्मा का बहुत ही अच्छा चालक है mercury, lead, stainless steel और silver पढ़ाए सोना सबसे अच्छा उसके बाद silver तो silver हमारा यानि चांदी सही answers सबसे अच्छा heat conductor, सबसे अच्छा electrical conductor यह सब, name the amino acid which acts as a precursor of oxygen biosynthesis oxygen जो है यह एक आपका क्या है, plant hormone है, क्या है, plant hormone जो की length of plant, plant की लंबाई को mainly बढ़ाता है, इसके अलावा पार्थेनो कार्पी यानि की बिना seed वाले फल वगरा बनाने में भी यह मददगार होता है, तो कहता है इन में से कौन सा ऐसा amino acid है, जो oxygen के जैव sensation के लिए आवश्यक है, तो यह है tryptophan, याद कर लेना है, the sleep-wake cycle, सोने और जागने का जो चक्र हमारे सरीर में है, कि अब हमें नींद आ रही है, सोना चाहिए, अब नींद पूरी होगे, अब जागना चाहिए, तो यह सोने और जागने का जो चक्र है हमारे सरीर में, वो किस हॉर्मोन के द्वारा regulate होता है, melatonine, cortisol, progesterone और thyroxine, इन चारों में से किसके द्वारा हमारे सरीर के अंदर सोने और जागने का चक्र चलता रहता है, तो यह है melatonine, तो melatonine और, confuse मत कीजेगा, इसको melanine के साथ, तो melatonine अलग और melanine, तो melanine हमारा क्या है, यह color of, color भी कह एक तरह से कह लो, dark color of skin, skin के dark color के लिए responsible होता है, जितना जादा melanine हमारे skin में होगा, हमारा skin उतना ही dark होगा, तो जितना जादा गर्मीला पर्देश होगा, वहां skin के अंदर melanine उतना जादा बनेगा, हम उतने जादा काले होंगे, जहां पर धंड जादा पड़ती है, तरदियों का मौसम जादा रहता है, धूप कम निकलती है, तो वहां पर skin में melanine कम बनता है, तो वहां के लोग गोरे चमरी के होते हैं, गोरे हो एक fungus है, जो green plants होते हैं, fungus green नहीं होते हैं, यह white color के होते हैं, या लाल, नीले, पीले रंके होते हैं, अरे रंके नहीं होते हैं, क्लोरोफिल नहीं होता, इसलिए fungus भी परकास अंसलेशन या photosynthesis नहीं कर पाते, यह अपने भोजन को पाते हैं, सड़े, गले, मरे हुए जीवों से, तो fungus, अब green plants जो है, हरे पादब जो है, उनमें तो cellulose होता है, cell wall का material, fungus के अंदर क्या होता है, तो chitin and manan, next, tissues are absent in the body of, इनमें से किसके सरीर में tissue की, यानि उतक की, अनुपस्थिती होती है, प्लेटी हल मिन्थ, जिसे हम चप्टे, क्रीमी के नाम से भी जानते हैं, चप्टे, क्रीमी, और्थरोपोडा, जो जन्तु जगत का सबसे बड़ा phylum है, the largest phylum is, और्थरोपोडा, जिसके अंदर, पाक्रोच, प्राउंस, यानि के, चल्चटे, जिंगा मचली, आपके घर के अंदर रहने वाले मकडे, सरपे जुएं, खटमल, मक्खी, मच्छर, बिच्छू, केकड़ा, ये सभी इसके अंदर आते हैं, तितली, इतने भी तरह के तितली हैं, तो बहुत बड़ा इसका ये है, इसमें सिल्क वार, यानि रेसम कीट, लाख के कीट, मधु मक्खी, भी सी के सदस्य हैं, तो और्थरो पोडा, बहुत बहुत, बहुत बड़ा सम्द, तो किसके में टीशू नहीं होता, तो स्पॉंजेज के अंदर टीशू नहीं पायल जाता, स्पॉंजेज, जो की आपका पौरी फेरा, पौरी फेरा भी कहा जाता है, इसमें उत्त की अनुपस्थ तो हमारे दात के उपर जो सफेद रंग देख रहे हो यह एनमेल की उपस्सिति के वज़ा से है और यह किसका बना होता है कैल्सियम फॉसफेट का CA3PO4 whole twice तो कैल्सियम फॉसफेट तो यह किस नेचर का होता है क्या यह बेसिक है एंफोटेरिक है एसीडिक है या निव्ट्रल है एंफोटेरिक मतलब जो और यह एसीड एंड बेस दोनों की तरह काम करता हो हाना उभै धर्मी कहलाता है जिसमें अमलिय और फारिय दोनों तरह के गुण उपस्थित होते हैं तो उसे उभै धर्मी कहते हैं लेकिन यह क्या है तो यह है बेसिक यानि की चारिय प्रकिर्थी का ठीक है उमिद है आप लोगों उने भी बहुत अच्छे से आंसर किया होगा इन लोगों इन सभी सवालों का अगर जिन किसी सवाल के आंसर आपके सही नहीं हुए है तो उनके concept को अच्छे से समझने जिए और अभी तक अगर आपने वीडियो को इस station को अपने दोस्तों के साथ शेयर लीव्स बिच्छुआ के पत्तों में इनमें से निम्रिखित में से कौन सा अमल उपस्तित होता है यह वही अमल है जो मध्यमक्खी के काटने में चीटी के काटने में भी रहता है और यही बिच्छुआ के पत्ते एक special तरह का पत्ता होता है पेड़ है बिच्छुआ का जाता है दाने से आ जाते हैं तो तुरंत वहां पर किसी बेस का लेप लगा लिजे घर में अगर इनो है खाने वाला सोड़ा है उसका गाढ़ा सा गोल उसको वहां पर लगा लिए तुरंत उससे आपको रहत मिलेगा तो भई मेथानोइक असिड होता है इसमें मेथानोइक एसिड को ही हम फॉर्मिक एसिड के नाम से भी जानते हैं और इसका फॉर्मूला होता है है HCW OH ठीक है भी चलिए नेक्स्ट विच आफ दव फॉलोविंग इस इस इनमें से कौन सा ऐसा अमल है जो बहुत ही श्ट्रॉंग है प्रबल है इसिड है जिसे हम क्या कह सकते हैं। तो हम आसानी से खाते हैं अगर स्ट्रॉंग एसिड होता तो नहीं खा सकते थे citric acid, जितने भी आपके citrus fruits हैं, नेम है, संतरा है, कीनू है, इन सब में होता है, tartric acid, tartric acid आपका tamarind यानि की imli में minli देखने को मिलता है, nitric acid, HNO3, बहुत ही strong acid है, हम अगर इसके संपर्क में भी आ जाएंगे, तो हमारा skin तुरंट जल जाएगा, जादा देर संपर्क में आ गए, तो पूरी मान स्पेस या भी पिघला देगा यह, ठीके भई, list distance of distinct vision, एक healthy human eye का, एक स्वस्थ मानव नित्र का, जो नियूंतम दूरी पर देखने की जो चमता है, वो कितनी होती है, असपस्ट देखने की नियूंतम दूरी कितनी होती भई, 25 cm, very good, which one of the following human organs is less susceptible to harmful radiation, यानि कहीं पर खतरनाक विकिरण फैला हुआ है, harmful radiation है, तो हमारे सेट का ऐसा कौन सा अंग है, जो उस harmful radiation, उस खतरनाक विकिरण से सबसे कम प्रभावित होगा, क्या वो eyes है, heart है, brain है, या कि lungs है, सही answer, जल्दी से कीजिए, time is going up, time, यह हमारा है, lungs, यानि हमारे फैफड़े, जो harmful radiation से बहुत कम प्रभावित होते हैं, petroleum is also known as, petroleum को और किस नाम से जाना जाता है, भई इसे हम rock oil भी कहते हैं, बिल्कुल सही, इसे हम mineral oil के नाम से भी कहते हैं, इसे crude oil भी कहा जाता है, क्योंकि आप इसे directly use नहीं करते हैं, यह सुध होता है, जो petroleum मिलता है, जमीन के अंदर से जो पहले हमें कच्चा तेल जिसे हम कहते हैं, crude oil, उसी को फिर refine करके petrol, diesel, kerosene, यह सब अलग-अलग किया जाता है, तो इसको सभी नामों से हम जानते हैं, next, in the human, in human, the thickest skin is present in manus में सबसे मोटी तवचा कहां पाई जाती है, बहुत आसान है, सबसे मोटी तवचा जो है, हमारे पैर के एडी में, या फिर कहलो पैर का जो तलुआ है, उसके अंदर पाया जाता है, तो हथेली में नहीं, गर्दन पे नहीं, सिर पे नहीं, कहां पे, सोल यानि पैर के नीचे के हिस्से में, which of the following is not the vestigial human organ, इन में से कौन सा ऐसा organ है, जो अवशेशी अंग नहीं है मनुष्य के अंदर, अवशेशी अंग यानि vestigial organ, ऐसे organs हैं, ऐसे अंग हैं हमारे सेड के, जो हमारे सेड में उपस्तित तो हैं, लेकिन अब उनका कोई कारे नहीं है, बिना किसी काम के हमारे सेड में उपस्तित हैं, तो इसे कहते हैं vestigial organ, जैसे हमारे wisdom teeth, हमारे कान को हिलाने वाला muscles, appendix, यह सारे vestigial organs हैं, जो हमारा frontal teeth है, सामने वाले दात जो हैं, यह नहीं है, हाँ, wisdom teeth अगर कहता, कौन सा? wisdom teeth, जिसे हम अकल का दात, यह अकल दाड के नाम से जानते हैं, तो यह हमारा, again, क्या है, vestigial organ है, ठीक है, next, which of the following is used for storing biological tissue, इन में से कहाँ, हम biological tissue को store करते हैं, यानि कि, जीव के उत्तकों को वहाँ पर संद्रक्षित रखा जाता है, ठीक है, liquid nitrogen, liquid helium, liquid argon, या फिर liquid bromine, यह है हमारा liquid nitrogen, next, भई, the unit of the filtration system is, filtration nephron, neuron, glomerulus, woman's capsule, तो kidney, जहां हमारा blood का filtration होता है, वहाँ filtration unit क्या है, तो kidney की जो basic structural और functional unit, जिसे हम क्रियात्मक और संरचनात्मक इकाई के तौर पर भी जानते हैं, वो हमारा क्या है, तो वह है nephron, और nephron के अंदर ही glomerulus और woman's capsule पाया जाते हैं, neuron, यह तो हमारे nerve tissue है, यानि कि यह हमारे तंत्र का तंत्र से संबंधित है, तो neuron का filtration से तो कोई लेना देना ही नहीं है, which one of the following acid is predominantly found in tomatoes, इनमें से कौन सा ऐसा acid है, जो टमाटर में, मुख्य रूप में पाया जाता है, जल्दी से आंसर कीजिए, तब तक जड़ा मैं जिंदगी के दो घूट पीलूँ, बदाए यह, acetic acid, tartaric acid, oxalic acid या lactic acid, इसमें tomato में क्या पाया जाता है, तो यह है oxalic acid, कभी कभी आपको यह oxalate ऐसा लिखा हुआ भी मिल सकता है, तो tomatoes के अंदर oxalic acid या oxalates या उसके crystals बहुत होते हैं, तो ज़्यादा मातरा में अगर हम tomato खाते हैं, तो यह oxalates हमारे joints पे कठा होने रगते हैं, तो गठिया इसे कह सकते हैं, which of the following endocrine glands is not found in pure in humans, यानि कौन सा ऐसा endocrine gland है इंसानों में, जो जोडे में नहीं होता, adrenal gland, pituitary gland, testis या ovary, adrenal gland, adrenal gland कहां पर होता है, kidney के उपर, यह adrenal gland होता है, तो यह जोडे में होता है, testis, testis यह भी जोडे में होता है, ovary यह भी जोडे में होता है, लेकिन pituitary gland, जो कहां परजेंट होता है, हमारे brain में परजेंट होता है, और यह single होता है, तो pituitary gland है, जो हमारे सेर में, जोडे में उपस्थित नहीं होता, जिसे हिंदी में, प्यूश ग्रंथी के नाम से जानते हैं जब फल पक जाते हैं पौधों में और उनमें बीज भी तयार हो जाते हैं तो उस बीज को बिखेरने के लिए पौधे अलग-अलग टक्निक का इस्तमाल करते हैं उसी में से एक टक्निक है सेंसर मेकनिजम यह किसमें होता है कि जो हमारा पौड होता है यानि वो फल नुमा रचना जिसके अंदर वीज भरा रहता है उसका मुझ थोड़ा सा खुलता है फिर उसके डंडी ऐसे तेजी से हिलती है जिससे वह थोड़ा सा सीड इधर थोड़ा सा सीड इधर थोड़ा सा सीड उधर ऐसे थोड़ा-थोड़े में seed को disperse करता रहता है, एक जटके में सारी seed को disperse नहीं करता है, तो ये हमारा किस में होता है, पॉपी के अंदर, पॉपी plant, पॉस्ता, ये आच्चोली क्या है, बहुत छोटे छोटे दाना के रूप में होता है, लेकिन बहुत महंगा बिखता है, और ये पोस्तादाना बहुत ही गर्म होता है। सर्दियों में पोस्तादाना से बने हुई चीजों को हम खाते हैं या फिर हम अपने खाने की चीजों में थोड़ा थोड़ा पोस्तादाना भी ऐड़ान करते हैं ताकि सर्दियों में हमें गर्मी का एहसास मिलता रहे है। नेक्स्ट हमारा है, which of the following plants produce only seeds but no fruit, इनमें से कौन सा ऐसा है, जिसमें सिर्फ और सिर्फ बीज बनता है, लेकिन उनमें fruits नहीं बनता, तो देखो, sugarcane, peanut, ये आपका angio-spermic plants हैं, कौन से, almond, ये भी angio-spermic plants हैं, angio-spermic plants उसको कहते हैं, जिनमें क्या होता है, कि fruits और fruits के अंदर होते हैं seeds, ये दोनों चीजे होती हैं, लेकिन साइक्तस, ये एक gymno-sperm है, ये क्या है, gymno-sperm, इसमें क्या होता है, only seed, no fruit, बिना फलके ही इसमें बीज बन जाता है, तो साइकस, पाइनस, ये सब ऐसे, पाइनस को, पाइन ट्री, ऐसा भी लिखाव मिल सकता है, ये सब ऐसे हैं, जिन में, जिम्नो-sperm के सदस हैं, तो जिम्नो-sperm का कोई भी सदस से ले लो, उसमें सीधा बीज बनता है, इसलिए उसे हम कहते हैं, naked seed, नगन बीज, क्योंकि बीज के ऊपर फलक के जैसा कोई आवरण परजेंट नहीं होता है, which of the following reaction is based on the activity series of metals, metal के activity series पर कौन सा based है, तो भई देखो, decomposition में सीधा सीधा compound तूट जाता है, जैसे calcium carbonate इसको थोड़ा सा heat किया, तो ये calcium oxide प्लस carbon dioxide में तूट गया, इसमें reactivity series, यानि अभी क्रिया सिलता स्रिंखला की कोई जरुरत नहीं है, नेक्च आता है आपका displacement reaction, displacement में क्या होता है, जैसे अगर सपोजे करो कि CUSO4 है, जिंक के साथ इसका reaction कराया, तो जिंक ने क्या किया, कॉपर को हटा दिया, और खुद SO4 के साथ combine कर गया, ये कहलाता है displacement reaction, ठीक है, तो ये आपका A का example, ये B का example, तो displacement reaction में activity series की आवशक्ता होती है, क्योंकि ये बताता है कि जो अधिक अभिकरिया seal होगा, वो अपने से कम अभिकरिया seal को उसके यॉगिक से अलग करके, खुद उसके साथ combine कर देगा, इसको ऐसे समाज में भी क्या होता है जो जादा ताकतवर है वो अपने से कम ताकतवर वाले को उसकी जगह से नहीं हटा सकता यानि उसको डिस्प्लेस नहीं कर सकता लाइक अगर मैं यहां कहूं कि क्या जड़नेस ओफोर प्लस यू यहां पर अगर इन दोनों के बीच में अभीकिरिया करवाई जाए तो नो रियक्शन कॉपर जो है वो जिंक से कम अभीकिरिया सील होता है ठीक है डबल डिस्प्लेस्मेंट रियक्शन यानि एक ने दूसरे क पहले को अपनी से एक्शेंजर कर लिए तो तो इसमें भी रियक्शन कोई नहीं है सिंथेसिय。」 कोई चीज बनाना, उसमें भी रियक्शन का कोई मतलब नहीं है, क्योंकि वहाँ पर दोजेशनी kitchen इस से ग्लुकोज बना दिया तो सिंथेसिस हो गया तो डिस्प्लेस्मेंट प्रेक्शन ऐसा है जहां हमें हातुओं की अभिकिरिया शिलतस रहनी यानि उसके रेक्टिविटी सीरीज के बारे में जानकारी होनी जरूरी है इसलिए कहते हैं क्योंकि यह क्या होता है ब्रेड केक इन सभी वह बनाने के लिए बेकिंग सोडा का उप्योग किया जाता है तो बेकिंग सोडा का फॉर्मुला क्या है जल्दी सब्सक्राइब सोडियम कार्बोनेट, सोडियम हाइड्रोजन कार्बोनेट, कैलसम कार्बोनेट या सोडियम हाइड्रोकसाइड क्या है यह आपका सोडियम कार्बोनेट, सोडियम हाइड्रोजन कार्बोनेट यह हमारा बेकिंग सोडा का फॉर्मुला क्या है नेक्स्ट चॉक एंड मार्ब से तो वही है तो चौक और मार्बल किसके भिन रूप है तो चौक और मार्बल जो है यह आप मार्बल जिसको आप हिंदी में संग मर मर संग ही मर मर जाओ तो तो यह सब ही आपका है C A C U 3 कैल्सियम कार्बो ठीक है तो हमारा क्या है कैल्सियम कार्बोनेट जिसका फॉर्मला क्या होता है C A C O 3 और हम इसे लाइन स्टोन यानि की चूना पत्थर के नाम से भी जानते हैं विच अपड़ फॉलविंग इज आव वीक बेस इनमें से कौन सा ऐसा बेस है जो वीक है यानि की दुरबल चार है इन वेंज और के वेच यह यह दोनों ही काफी स्ट्रॉंग है थे स्ट्रॉंग हराना तो स्ट्रॉंग यह हमारे स्ट्रॉंग है याद रख है यद्य इन रख लीजिए- स्टोडियम हाय हर्टॉइड प्टैस neighbours बस तो यह हमारा क्या हो गया वीक मुंणियम हाइड्रोकसाईड N7iao , अं européico stupid पो замечатель से हम तो अ्मोनियम के नाम से जानते हैं तो औो ने जानते हैं और वे हंच मैं क्या काते हैंmitt वैज पो हम चेटेहं मैं गयित हैमाअद मैं युस तरह से इसका नाम हो गया ammonium hydroxide next which of the following statement is true इनमें से कौन सा कथन सही है acids are bitter in test नहीं भाई यह opposite हो जाएगा star आजाएगा इसमें और bitter आजाएगा base में यानि acid जो है स्वाद में खटा होता है base जो है स्वाद में कड़वा होता है तो यह opposite हो गया ना यह कड़वा वाला यहां आना है और खटा वाला यहां आना है तो दोनों ही कथन गलत हो गया इसका मतला reaction between acid and base is exothermic reaction यानि जहां पर क्या होती है heat evolve होती है यानि कि उसमा जो है वो निकलती है heat evolve होती है तो उसी को हम क्या कहते है exothermic reaction कहते है तो बिल्कुल सही जब भी किसी acid को हम base के साथ react कराते हैं तो salt plus water और plus वहां पर निकलता है heat तो यह हमारा correct statement है next which of the following metal reacts with water or steam to produce oxide instead of hydroxide तो oxide का मतलब कि metal oxygen के साथ combine कर जाएगा hydroxide अभी पीछे बताया और hydroxide का मतलब क्या हुआ कि वह OH बनाएगा तो sodium, potassium, calcium और magnesium इन में से कौन सा ऐसा metal है जिसे हम water के साथ या steam के साथ मतलब पानी को बहुत ज़्यादा गर्म कर दिया उनके साथ रियक्ट कराएंगे तो वह oxide बना देता है hydroxide नहीं बनाता है तो यह है हमारा क्या magnesium the acid present in the stomach हमारे और आपके stomach में जो acid उपस्तित होता है वो क्या है sulfuric acid, nitric acid, hydrochloric acid या sulfurous acid तो हमारे stomach में कौन सा है तो hydrochloric acid और HNO3 plus HCl अगर इसको हम 1 is 2 3 की ratio में mix करते हैं तो इसे हम क्या कहते हैं aqua regia यानि हिंदी में अगर देखा जाए तो अमल, राज, जो सभी अमलों का राजा है इसमें हर चीज, gold, platinum, silver जो अलग-अलग इन में से किसी भी acid के अंदर dissolve नहीं होता वो in aqua regia यानि अमल राज के अंदर बहुत आसानी से dissolve हो जाता है चुंकि gold, silver, platinum यानि चांदी, sona, platinum इन सबों का काम कौन करता है जोएलर, सुनार इसलिए इसे हम जोएलर, acid के तौर पर भी जानते हैं सुनार का अमल किसको, aqua regia को और यह क्या है, HNO3 और HCL का 1-3 के ratio में एक mixture तो यहां पर हमारा यह session खत्म होता है उम्मेद है आप लोगों ने इस session से बहुत कुछ नया सीखा होगा, जाना होगा, समझा होगा तो जल्दी से comment करके बता दीजेगा और जाते जाते हमारे इस session को like कर दीजेगा next time हमारे session में जुडने के बाद जरूर अपने दोस्तों के साथ भी share करते रहेगा आप लोगों के उजवल भविस के कामना के साथ हमारे पूरी राइस स्मार्ट टीम फिलाल अभी आप से लेती है विदा अगली क्लास में जल्द मुलाकात होगी तब तक आप लोग स्वस्त रहिए, मस्त रहिए और अपने अपने तयारियों में व्यस्त रहिए नमस्त